आज के इस वीडियो में आपको मैं एक best loan application के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आप इस एप्लीकेशन से एक हज़ार रुपये से लेकर मैक्सिमम जो है आप पाँच लाख रुपये तक जो है लोन ले सकते हैं, instant personal loan. मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप जो है लोन लेना चाहते हैं तो आप घर बैठे आप अपने मोबाइल से ही लोन के लिए Apply कर सकते हैं, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ कौन से एप्लीकेशन से आपको लोन के लिए Apply करना है, कितना जो है आपको लोन अमाउंट अप्रूव होगा, क्या सब आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा, टोटल प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आपको लोन की नीड है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो आपको इस एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए सबसे पहले क्या करना है, तो आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन मिल जाएगा, तो सर्च करना है आपको स्टार्स फिन। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टार्स फिन आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है स्टार्स फिन का जो है ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको डाउनलोड कर लेना है, जो कि इस एप्लीकेशन का जो डाउनलोड है टेन मिलियन प्लस है। अगर आप जो है लोन लेने से पहले इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ जानना चाहेंगे तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसका जो है आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अबाउट this app, तो आप इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आपको इस एप्लीकेशन के बारे में काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन जो है आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सबसे पहले लिखा हुआ आ जाएगा कि ये एप्लीकेशन जो है आरबीआई रजिस्टर्ड है या नहीं, ये भी आपको यहाँ पे लिख करके आ जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन जो है एक हज़ार रुपये से लेकर मैक्सिमम पाँच लाख रुपये तक जो है लोन प्रोवाइड करते हैं। इसी तरीके से आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर आपका जो है लोन अमाउंट दस हज़ार रुपये का अप्रूव होता है तो कितने महीने के लिए आपका ई एम आई बनेगा, कितना परसेंट जो है इंटरेस्ट लगेगा और टोटल ई एम आई कितना होगा, टोटल रीपेमेंट कितना करना पड़ेगा, टोटल यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है। तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इस एप्लीकेशन का टर्म ऑफ Condition है, ये सब आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि क्या टर्म ऑफ Condition है। इस तरीके से आपको जो है सबसे पहले टर्म ऑफ Condition पढ़ लेना है। उसके बाद जो है आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। उसके बाद जो है आपको ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे स्टार्स फिन लोगो दिख जाएगा। इस तरीके से स्क्रॉल करना है। उसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सबसे पहले मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद जो है आपको नीचे प्रोसीड सिक्योरली का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। फिर आपको इस तरीके से अलाउ कर देना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर मतलब वेरीफाई करना होगा, तो यहाँ पे सिम से आपको वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे वेरीफाई your mobile number लिख करके आ रहा है। उसके बाद जब आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा, अब यहाँ पे क्या करना है, तो सबसे पहले आपको अपना फुल नेम फिलअप करना है, जो आपका फुल नेम है। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर डालना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे टर्म ऑफ Condition है, ये देख सकते हैं यहाँ पे येस पे क्लिक करना जरूरी नहीं है। अगर आपके पास रेफरल कोड है तभी आपको येस पे क्लिक करना है। अगर आपके पास रेफरल कोड नहीं है तो आपको इस पर क्लिक नहीं करना, ये ज़रूरी नहीं है। तो करना क्या आपको सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना फुल नेम डालना है, पैन कार्ड नंबर आपको फिलअप करना है और नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे पिन कोड फिलअप करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं पिन कोड आपको डाल देना है, आपके एरिया का जो भी पिन कोड है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, जो डेट ऑफ बर्थ आपके पैन कार्ड पे है वही डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डालना है। और उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आपका एलिजिबिलिटी चेक हो जाएगा कि आप कितने रुपये के लिए एलिजिबल हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हम यहाँ पे जो है मैक्सिमम बीस हज़ार रुपये तक जो है लोन ले सकते हैं। जैसे ही आप पैन नंबर डालकर जो है फिलअप कर देंगे उसका जो है आपका एलिजिबिलिटी चेक हो जाएगा कि आपको कितने तक का लोन मिल सकता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको जो है बीस हज़ार रुपये तक जो है मैक्सिमम लोन इस एप्लीकेशन से फर्स्ट टाइम मिल सकता है। तो इस अमाउंट को बैंक में लेने के लिए सबसे पहले क्या करना है, तो यहाँ पे गेट इन टू क्लिक का ऑप्शन मिल जाता है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आधार ई केवाईसी कंप्लीट करने का ऑप्शन आ जाता है, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, verify your Aadhaar details to get fund. तो आपको सबसे पहले यहाँ पे आधार ई केवाईसी कंप्लीट कर लेना है, जो कि केवाईसी कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे आपको कंप्लीट ई केवाईसी का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आधार नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कैप्चा फिलअप करना है, जो कि कैप्चा इस बॉक्स के अंदर दिख जाता है। उसके बाद जो है आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक होगा, तो यहाँ पे आपको ओटीपी डाल देना है। देख सकते हैं ओटीपी डालने का ऑप्शन आ जाता है, तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी रिसीव हो जाएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे बैंक डिटेल्स ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटर योर बैंक डिटेल्स। तो आपको सबसे पहले आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है, जो बैंक अकाउंट में आप पैसे लेना चाहते हैं लोन अमाउंट, वो बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको डालना है। उसके बाद जो है यहाँ पे री इंटर अकाउंट नंबर का ऑप्शन है, तो दोबारा से यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आईएफएससी कोड डालना है, जिस बैंक में जो है आप पैसे लेंगे उस बैंक का आपको आईएफएससी कोड डालना है। आईएफएससी कोड आपकी बैंक पासबुक पे मिल जाएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सेल्फी अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिल जाता है टेक सेल्फी, तो इस पे क्लिक करके आपको सेल्फी अपलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे टेक फोटो का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पे क्लिक करके आपको पैन कार्ड अपलोड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आता है आधार नंबर का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको आधार नंबर डालना है और उसका जो है आपको आधार कार्ड अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे पैन कार्ड और सेल्फी और आधार कार्ड आपको अपलोड करना है। उसका जो है आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको कुछ पर्सनल डिटेल्स फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि आपको सबसे पहले पर्सनल ईमेल आईडी डालना है, जो भी आपका ईमेल आईडी है। उसके बाद जो है आपको मंथली इनकम डालना है, जो भी आपका महीने का इनकम है। उसके बाद यहाँ पे company नेम ऑप्शन है, अगर आप जो कहीं जॉब करते हैं तो आपको यहाँ पे company का नाम डालना है। उसके बाद जो है यहाँ पे सिलेक्ट ऑक्यूपेशन का ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है कि आप क्या काम करते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको अपना एड्रेस फिलअप करने का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं परमानेंट एड्रेस। तो यहाँ पे नीचे आपको एड्रेस फिलअप कर लेना है, जो भी आपका एड्रेस है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको अपना पर्सनल डिटेल्स फिलअप करना है। उसके बाद जो है आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका लोन अमाउंट शो कर जाएगा कि आपको कितने का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर पे लिखा हुआ आ जाएगा कंग्रेचुलेसन।
और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ आ जाएगा बीस हज़ार रुपये अनलॉक, यानी कि आपको देखना है कितने का लोन अमाउंट आपको अप्रूव होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमको बीस हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है ऑप्शन कि कितने महीने के लिए ई एम आई है, यहाँ पे दिख जाएगा, यानी कि कितने मंथ तक जो है हमको ई एम आई पे करना पड़ेगा वो आपको दिख जाता है। उसके बाद आपका ई एम आई कितना होगा वो भी दिख जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ई एम आई जो है दो हज़ार चार सौ पंद्रह रुपया, जो कि बारह महीने तक हमको पे करना पड़ेगा। तो आपको दिख जाएगा कि कितना अमाउंट आपको यहाँ पे लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है, कितने महीने के लिए ई एम आई बना है, कितना का ई एम आई बना है, टोटल यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे टर्म ऑफ कंडीशन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको टिक करना है। और उसके बाद जो है आपको गेट फंड नाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे उसके बाद जो है आपका लोन अमाउंट जो है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा कुछ ही देर में, यानी कि जो है कुछ ही देर में आपका जो है बैंक अकाउंट में जो भी बैंक अकाउंट आप अभी आप दिए होंगे उस बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। तो आप कुछ इस तरीके से जो है स्टार्सफिन एप्लीकेशन से instant personal loan आप घर बैठे आप अपने मोबाइल से ही ले सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.